नमस्कार, हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। पेश है आज के समाचार। अंतर्राष्ट्रीय Kullu Dussehra उत्सव के आयोजन की तैयारियों पर चर्चा के लिए राज्य स्तरीय Kullu Dussehra समिति की बैठक आज शिमला में मुख्यमंत्री श्री Jai Ram Thakur की अध्यक्षता में आयोजित हुई। इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय Kullu Dussehra 15 से 21 अक्टूबर 2021 तक आयोजित किया जाएगा। श्री Jai Ram Thakur ने दशहरा उत्सव के लिए सभी तैयारियां समय से पूरी करने के निर्देश दिए। उन्होंने उत्सव के दौरान उचित सुरक्षा व्यवस्था व निर्बाध विद्युत आपूर्ति सुनिश्चित बनाने तथा Covid-19 महामारी से सुरक्षा के लिए समय-समय पर जारी विभिन्न दिशा निर्देशों का सख्ती से पालन करने के निर्देश दिए। बैठक में निर्णय लिया गया कि दशहरा उत्सव में आने के लिए सभी देवी देवताओं को निमंत्रण दिया जाएगा। उत्सव के दौरान धार्मिक अनुष्ठान परंपरागत ढंग से आयोजित होंगे, लेकिन इस वर्ष मेले में सांस्कृतिक तथा व्यावसायिक गतिविधियां नहीं होगी। मेले के शुभारंभ अवसर पर राज्यपाल श्री राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, जबकि समापन अवसर पर मुख्यमंत्री श्री Jai Ram Thakur मुख्य अतिथि होंगे। बैठक में ये भी निर्णय लिया गया कि भाषा, कला एवं संस्कृति विभाग मेले के आयोजन के लिए 10 लाख रुपए की अतिरिक्त राशि जिला प्रशासन कुल्लू को प्रदान करेगा। एपीएमसी कुल्लू एवं लाहौल स्पीति के अध्यक्ष श्री अमर ठाकुर के नेतृत्व में आनी विधानसभा क्षेत्र के एक प्रतिनिधि मंडल ने आज शिमला में मुख्यमंत्री श्री Jai Ram Thakur से भेंट की और क्षेत्र में विभिन्न विकासात्मक कार्यों के लिए मुख्यमंत्री का आभार व्यक्त किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि वर्तमान सरकार के कार्यकाल के दौरान आनी विधानसभा क्षेत्र का अभूतपूर्व विकास सुनिश्चित हुआ है। मुख्यमंत्री ने कहा,
आनी विधानसभा क्षेत्र मैं ऐसा समझता हूं कि वो आपका ही नहीं मेरा भी क्षेत्र है, क्योंकि हमारा बहुत सारा इलाका मेरे विधानसभा क्षेत्र का आपके क्षेत्र के साथ लगता है। रिश्तेदारियां हैं, आपसी त्योहार में, दुख में, सुख में आनी विधानसभा क्षेत्र और हमारे सराज विधानसभा क्षेत्र का हमारा जो छतरी का सारा इलाका हमेशा एक दूसरे के साथ रहता है। आनी विधानसभा क्षेत्र में विकास हो, इसके लिए हमने पहले ही इस बात को स्पष्ट कर दिया था कि आज से पहले जो आनी विधानसभा क्षेत्र में नहीं हो पाया उसको हम करने की कोशिश करेंगे।
वर्ष 2022 तक किसानों की आय दोगुना करने के उद्देश्य से सिंचाई सुविधाओं के विस्तार व कृषि गतिविधियों में विविधता लाने के लिए केंद्र व प्रदेश सरकार द्वारा अनेक नई योजनाएं आरंभ की गई हैं, जिनके सफल कार्यान्वयन से किसानों की आय में वृद्धि हुई है। प्रदेश में हर खेत को पानी पहुंचाने के उद्देश्य से प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना को बड़े प्रभावी ढंग से लागू किया जा रहा है। मंडी जिला के किसानों के लिए प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना वरदान साबित हो रही है।
योजना की मदद से बेहतर सिंचाई सुविधा मिलने से किसानों को हो रही अच्छी आमदनी उनके अच्छे दिनों की कहानी बयां कर रही है। कृषि विभाग द्वारा कार्यान्वित की जा रही इस योजना से लाभान्वित हजारों किसानों की तरह ही नाचन विधानसभा क्षेत्र की ग्राम पंचायत छम्यार की हरिजन बस्ती कोठी के किसान सुदामा सहित लगभग 12 किसान परिवार प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर का आभार जताते नहीं थकते।
ये टैंक इस कोठी गांव ग्राम पंचायत छमियार के लिए कृषि विभाग द्वारा बनाया गया है। इस कोठी गांव में पानी की असुविधा थी और सिंचाई का कोई साधन नहीं था, क्योंकि अब यहाँ के लोगों को कम से कम साठ बीघा लोग इस टैंक से सिंचाई करते हैं तो और ये नकदी फसलें उगाते हैं। मैं अपनी तरफ से और स्थानीय इस गांव की तरफ से हिमाचल के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी का धन्यवाद करता हूं और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का धन्यवाद करता हूं, जिन्होंने ग्रामीण के लोगों को एक अच्छी सुविधा दी हुई है और सिंचाई के जो सिंचाई के तहत लोग अपनी दुगनी चौगनी आय बढ़ा रहे हैं।
सुदामा बताते हैं कि साल दो साल पहले तक गांव में सभी गेहूं मक्की जैसी परंपरागत खेती ही करते थे, क्योंकि तब तक खेतों को पानी पहुंचाने की कोई स्थायी व्यवस्था नहीं थी। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना से एक लाख दस हजार रुपए की मदद से गांव में बोरवेल लगा, फिर सत्तर हजार लीटर क्षमता के सार्वजनिक सिंचाई टैंक का निर्माण किया गया। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना किसानों के लिए रोजगार व आय के साधन में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। कोठी में सिंचाई सुविधा मिलने से नकदी फसलों की खेती से हर किसान परिवार सालाना तीन से चार लाख रुपए कमा रहा है।
हमारे यहाँ पर पहले सिंचाई की कोई व्यवस्था नहीं थी। फिर कृषि विभाग ने हमें सत्तर हज़ार लीटर वाला टैंक दिया। उससे हम गेहूँ और मक्की को हटा के अब उसमें हम दूसरी तरफ़ के जैसे बीन, मटर, टमाटर और गोभी की फ़सल उगा रहे हैं, जिससे हमें अच्छी इनकम आ रही है। हमारे पास इनकम के कोई साधन नहीं थे और इसलिए हम जब टैंक बन गया उसके बाद हम नकदी फ़सलों को उगा के जो भी इनकम होती है बच्चों को, बच्चों की पढ़ाई पर खर्च कर रहे हैं।
हिमाचल बुलेटिन देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel DPR Himachal, follow करें Twitter at DPR HP, like करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh. Visit करें वेबसाइट www.himachalpr.gov.in। इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात। दीजिए इजाजत, नमस्कार।